Welcome friends, आपका अपना चैनल Technical Shreya में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि आपका जो bajaj finance ऐप में जो ईमेल एड्रेस दिए है उसको आप किस तरह से वेरीफाई कर सकते हैं और वेरीफाई किस तरह से आपको करना है। चलिए मैं आपको बताता हूँ किस तरह से आपको अपना ईमेल एड्रेस जो आपने फिल किए हैं उसे वेरीफाई किस तरह से करना है। अगर आपने अभी तक bajaj finance ऐप में अपना ईमेल एड्रेस नहीं डाले हैं तो किस तरह से अपना ईमेल एड्रेस को आपको फिल करना है उसके बारे में भी आपको मैं वीडियो बना चुका हूं, तो वीडियो वो देखकर आप ईमेल एड्रेस को फिल कर सकते हैं अगर आपने रजिस्ट्रेशन करते टाइम आपने फिल नहीं किया होगा तो। तो चलिए यहाँ पर मैं यहाँ पर सबसे पहले ईमेल एड्रेस को वेरीफाई कर लेता हूँ। यहाँ पर जो लिखा हुआ है फॉरगेट एम पिन, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे क्लिक करूँगा फ्रेंड्स यहाँ पर, तो फ्रेंड्स यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है क्योंकि ये जो ऐप है ये थोड़ा स्लो काम करता है, तो यहाँ पर वेट कर लेना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आपका जो ईमेल एड्रेस है उसे रीसेट करने या कहे कि अपना ईमेल एड्रेस को वेरीफाई करना होगा, उसके बाद ही आपको अपना एम पिन चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा एम पिन चेंज नहीं करना है, सिर्फ मुझे जो मेरा ईमेल एड्रेस है उसे वेरीफाई करना है। तो वेरीफाई करने के लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, गो गॉट इट लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस तरह से क्लिक कर लेते हैं। जैसे क्लिक करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है और यहाँ पर जो आपका ईमेल एड्रेस है, ईमेल एड्रेस पर आपको यहाँ पर ओपन करना है। चलिए मैं जीमेल जो है यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जीमेल है, इस जीमेल को ओपन करता हूँ क्योंकि आपको अपना ईमेल एड्रेस को वेरीफाई करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो अपना ईमेल एड्रेस है, पहले ईमेल एड्रेस को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं अपना जो ईमेल एड्रेस है उसे वेरीफाई करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं मैसेज भी आ चुका है या कहे कि ईमेल भी आ चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ देख सकते हैं verify email address hi Debraj Chandra. तो फ्रेंड्स इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट इंटरफेस आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना ईमेल एड्रेस को वेरीफाई करने के लिए वेरीफाई ईमेल लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट इंटरफेस आपको इस तरह से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस तरह का इंटरफेस। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्या करना है सबसे पहले ये देख लीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो लिखा हुआ है नीचे तरफ, इस पर आपको क्लिक करना है क्योंकि आपका ईमेल एड्रेस जो है सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। और यहाँ पर जो लिखा हुआ है लॉन्च एप्लीकेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो आपका जो एप्लीकेशन है वेरीफाई हो जाएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ।
है। जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पर तो आपका जो ईमेल एड्रेस है यहाँ पर देख सकते हैं वेरीफाई हो चुका है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से आप अपने जो bajaj finance ऐप है इसका ईमेल एड्रेस को वेरीफाई कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर अपने हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड वीडियो को अंत तक देखने के लिए।